नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ विषय है कि जो महिला कुश्ती पहलवान है उन्होंने अपना जो प्रदर्शन है, विरोध प्रदर्शन जो है वो फिर से शुरू कर दिया। अब ये जो शब्द है फिर से शुरू कर दिया है, क्या ये पहले किया गया था क्या? हाँ, लगभग तीन महीने पहले यानी कि जनवरी में ये विरोध प्रदर्शन शुरू किए गए थे। तो ये विरोध प्रदर्शन जब शुरू किए गए थे, कुछ केसेस थे या फिर कहीं कुछ एलिगेशन थे जो इनके द्वारा, जो खिलाड़ी हैं उनके द्वारा लगाए गए थे। फिर एक कमेटी बनाने का एक निर्णय लिया गया था और एक आश्वासन देकर वहां पर विरोध प्रदर्शन को समाप्त कर दिया गया था। लेकिन कुछ चीज़ें हुई कि यहाँ पर जो खिलाड़ी हैं, पहलवान जो हैं, उनको लगा कि चीज़ें सही ढंग से नहीं चल रही हैं, जो हमें आश्वासन दिया गया था उसको सही से निभाया नहीं जा रहा है। तो इसको चलते जो है वो वहाँ पर फिर से प्रदर्शन शुरू कर दिए गए। इन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छे से जानेंगे कि शुरुआत में क्या था, भाई किस चीज़ के ऊपर विरोध प्रदर्शन स्टार्ट हुए थे, अब ऐसा क्या हो गया है, क्या ऐसा कमेटी ने कर दिया है, क्या इनकी मांगे हैं। इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की जो पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने जो WFI है यानी कि Wrestling Federation of India है, उसका जो चीफ है Brij Bhushan शरण, Brij Bhushan शरण जो एक एमपी भी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी है, BJP के सांसद हैं ये। तो इनके खिलाफ जो है वो FIR दर्ज कराने की जो मांग पहलवान कर रहे हैं, जो महिला पहलवान कर रही हैं, तो इसके चलते सुप्रीम कोर्ट ने Delhi Police को एक नोटिस जारी किया है, जहां पर उन्होंने कहा है कि जिन ये जो 2012 से लेकर 2022 की जो एक अवधि है, उस अवधि के दौरान Brij Bhushan शरण के ऊपर जो sexual harassment और आपराधिक धमकी का जो आरोप लगाया गया है, वहां पर पुलिस जो है यहां पर कार्रवाई करे, ये एक नोटिस जो है वो जारी कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अभी हाल ही में किया गया। पहलवानों ने जो है 21 अप्रैल को यूपी के Kaiserganj में जो BJP सांसद मैंने कहा ना Brij Bhushan के खिलाफ पुलिस में अलग-अलग शिकायतें दर्ज कराई थी। जनवरी में ये जो विरोध जो है प्रदर्शन शुरू हुआ था और यहाँ पर तीन पहलवान जो है यहाँ पर अभी आपको उनके नाम भी यहाँ पर आपको इमेज में स्टार्टिंग में दिख रहे होंगे, वहाँ पर आपको मैं अभी चल के बताऊंगी कि इन्होंने तीन ने शुरुआत की, क्या ऐसा मामला है, कौन इसके अंदर एक तरीके से कहेंगे कि उसके ऊपर एलिगेशन लगाए जा रहे हैं, कौन लगा रहा है, क्या उनके तर्क हैं, इन तमाम चीज़ों को हम जानने वाले हैं। तो यहाँ पर जो है वो तीन महीने पहले ये बात थी, अब फिर से तीन शीर्ष जो पहलवान है, जो मेन जो पहलवान है, जिन्होंने एक तरीके से विरोध प्रदर्शन शुरू किया था जंतर मंतर पर, अब वो फिर से आकर बैठ गए हैं। शीर्ष अदालत ने शुक्रवार को इसकी यानी कि 28 अप्रैल को ये जो याचिकाएं जो है सुप्रीम कोर्ट में डाली गई उसकी सुनवाई करेगी। तो ये हो गया आपके सामने। अब यहाँ पर देखेंगे ये है Bajrang Punia, ये है Vinesh Phogat और ये है Sakshi Malik. ये तीन जो है वो तीन महीने पहले भी आके बैठे थे और अब फिर से जो है इन्होंने अपना विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है।
अब बात करते हैं कि पहलवानों ने अपना जो प्रारंभिक विरोध जब समाप्त कर दिया था तो अब वो लौट क्यों आए, अब ऐसा क्या हो गया? तो उन्होंने कहा कि देखिए Brij Bhushan के खिलाफ जो यौन उत्पीड़न यानी sexual harassment की जो जांच करने वाली जो कमेटी बनाई थी, उस कमेटी ने अपनी जो रिपोर्ट है उसमें देरी कर दी। एक तो देरी करने का हवाला दिया, साथ ही साथ जो कमेटी है उसके अंदर हमें यकीन नहीं है, ऐसा इनका कहना है। साथ ही साथ सांसद के खिलाफ जो कार्रवाई की एक अनुपस्थिति देखने को मिली, यानी अभी तक कोई कार्रवाई ही नहीं की गई। जनवरी में उनको आश्वासन दिया गया था इस बात का, और वो इस बात से ही परेशान है कि जब चीज़ें चल रही, जो इन्होंने मुद्दा उठाया था उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही, और यहाँ पर WFI ने जो, जो जांच चल रही थी उसके बावजूद भी अपनी जो एक्टिविटीज़ है उसको सुचारू रूप से चालू रखा। भाई जैसे ऐसे लगा कि इनके ऊपर कोई फर्क ही नहीं पड़ा। Brij Bhushan ने शॉर्ट्स बुलाना शुरू कर दिए और एक तथ्य यानी एक एविडेंस भी है कि विवाद के बावजूद भी ये जो विवाद स्टार्ट हुआ था उसके बाद पहला राष्ट्रीय टूर्नामेंट गोंडा में हो चुका है। यानी ये सब चीज़ें हो रही हैं लेकिन यहाँ पर कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है, कोई कमेटी का कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो इन्होंने कहा कि जो आरोप हमने लगाए थे हम सबके सामने आ जाते हैं। देखिए एक जो चीज़ सबसे बड़ी होती है ना कि जो भी आवाज़ उठाता है ना वो सबसे पहले टारगेट में आ जाते हैं, तो बहुत बड़ा एक रिस्क होता है यहाँ पर। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि किसी को आवाज़ नहीं उठानी चाहिए, बेशक आवाज़ उठानी चाहिए, लेकिन एक चीज़ रखिए, उसको बहुत ज़्यादा परिणाम भी भुगतने पड़ते हैं। तो इन्होंने उन सब चीज़ों की परवाह किए बगैर एक इंसान के खिलाफ, एक, एक व्यक्ति के खिलाफ वो सारे आरोप लगाए थे। अब इनको कैसे पता चला कि जो यौन उत्पीड़न जो है वो यहाँ पर हुआ है नहीं हुआ है, इसको भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि भाई बहुत सारी जो युवा महिलाएं हैं जो नाबालिग हैं, उन्होंने फ़ोन कर करके यहाँ पर Vinesh Phogat, Sakshi Malik इनको बताया था कि हमारे साथ ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं, जो कोच हैं वो हमारे साथ सही से बर्ताव नहीं करते या हम वहाँ पर अनसेफ फील करते हैं, वहाँ पर हम कंफर्ट फील नहीं करते हैं। तो ये सारी बातें जो बताई गई थी, इन सब चीज़ों को चलते बहुत सारी महिलाओं ने, यानी कि जो युवा महिलाएं हैं, उन्होंने अपनी कॉल करके अपनी शिकायत दर्ज कराई थी। तो इसके चलते यहाँ पर ये जो तीनों पहलवान हैं उन्होंने लगा कि हमें आवाज़ उठानी चाहिए। जो chief है Brij Bhushan शरण, उन्होंने sexual harassment किया है और आपराधिक उत्पीड़न भी है। ये काफ़ी सारे मामले जो है यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से सामने लाए थे। खैर अब बात करते हैं कि सांसद के खिलाफ जो शिकायत है वो किसने की थी। अब देखिए महिला पहलवानों की अब तक कोई पहचान जो उजागर नहीं की गई है, भाई कौन है क्या है। ऑब्वियसली सिक्योरिटी का मामला आ जाता है, उनकी सेफ्टी का मामला आ जाता है। आ, मंगलवार को Supreme Court ने कहा, यानी 25 अप्रैल को कहा था कि शिकायतकर्ताओं में से एक नाबालिग भी है। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक गंभीर इशू है और इसकी बहुत एक ट्रांसपेरेंसी रूप से जांच होनी चाहिए। अब सबसे बड़ा मामला ये आता है कि ये जो कमेटी थी, इस कमेटी में ट्रांसपेरेंसी की भी बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिली है कि भाई इसमें पता ही नहीं चल रहा है कि क्या हुआ, क्या एक्चुअल में चीज़ें हो रही हैं। हालांकि जो ओलंपिक कांस्य पदक विजेता Sakshi Malik, Bajrang Punia और विश्व पदक विजेता Vinesh Phogat शुरू से ही विरोध में सबसे आगे रही हैं। अब देखेंगे ना कि इन सब ने अपनी लाइफ में अचीवमेंट कर रखी है, ऐसे ही नहीं है कि कोई आके बैठ गया हो, अचीवमेंट कर रखी है। यानी कि ये देखिए ओलंपिक में Sakshi Malik जो है वो मेडल जीत चुके हैं, Bajrang Punia जो है वो मेडल जीत चुके हैं, विश्व पद विजेता यहाँ पर Vinesh Phogat, ये तीनों जो है वो शीर्ष खिलाड़ी हैं और यहाँ पर आके एक तरीके से जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। जनवरी में अंशु मलिक हो गया, सोनम मलिक, रवि दहिया, दीपक पूनिया, इनके सहित काफी सारे युवा पहलवान ने साक्षी, विनेश और बजरंग के साथ जंतर मंतर पर शामिल हुए और उनके समर्थन में वीडियो भी जारी की थी। मंगलवार को यानी 25 अप्रैल को कांग्रेस नेताओं में से भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी वहां पर नजर आए, जैसे स्टार्टिंग में इमेज में मैंने आप लोगों को दिखाया। उदित राज, सीपीएम की जो बृंदा करात वो भी वहां पर नजर आई। कई जो खाप नेता जो हैं, Bharatiya Kisan Union के प्रतिनिधि ने भी अपना एक तरीके से समर्थन भी इस प्रोटेस्ट को दिया है। साथ ही साथ अभी हाल ही में जब मैं ये स्लाइड्स तैयार कर रहा था तो एक न्यूज़ ये भी आ रही थी कि जो सत्यपाल मलिक हैं, जो यानी कि गवर्नर हुआ करते थे जम्मू कश्मीर के, जिन्होंने एक बहुत बड़ा एलिगेशन लगाया है कि जो एक पुलवामा अटैक हुआ था वो अटैक एक तरीके से हमारी ही गलती थी, यानी कि गवर्नमेंट की ही वो गलती थी जिस कारण वो अटैक हो पाया। ये एक एलिगेशन लगाया जिससे वो काफ़ी ज़्यादा लाइट में रहे हैं, हाईलाइट हो रहे हैं इस चीज़ को लेकर। तो उन्होंने भी अपना समर्थन जो है इन तीन पहलवानों या फिर कहें कि इस विरोध प्रदर्शन को दिया है। अब बात कर लेते हैं कि पहलवानों ने क्या आरोप लगाए हैं। देखिए, पहलवानों ने WFI के जो कामकाज में एक तरीके से फाइनेंशियल करप्शन सामने आ रहा है उसको लेकर बोला, साथ साथ मानहानि और Brij Bhushan के द्वारा आपराधिक धोखाधड़ी का आरोप लगाया। और इन सबसे बड़ा जो एक गंभीर इशू हमारे सामने निकल कर आता है वह है यौन उत्पीड़न यानी sexual harassment का जो केस है या फिर आरोप है वो लगाए। इन घटनाओं का हवाला दिया है 2012 से लेकर 2022 तक हुई थी और यह दावा किया गया था उसमें से कुछ नई दिल्ली में Brij Bhushan के घर पर यानी उनके आवास स्थान पर, साथ ही साथ भारत और, और मतलब विदेशों में के टूर्नामेंट के दौरान भी यहाँ पर शिकायत दर्ज की गई थी। खेल मंत्रालय द्वारा भारतीय ओलंपिक संघ को सोमवार को भेजे गए पत्र के अनुसार पहलवानों ने न केवल Brij Bhushan बल्कि जो ये फेडरेशन है इसके अन्य अधिकारियों और कोचों के पर भी आरोप लगाए थे। उनकी पहचान अभी तक पुष्टि नहीं की गई है। जो स्ट्रॉन्गमैन Brij Bhushan छियासठ साल के 1991 में छह बार से वो छह बार सांसद रहे हैं, जिनमें से पांच बार उनको मौका मिला है भाजपा का प्रतिनिधित्व करने पे। राम जन्मभूमि के आंदोलन के अंदर वो जुड़े हुए थे और एक तरीके से कहा जाता है कि बाबरी मस्जिद जो गिराई गई थी उसके मामले में भी इनका नाम आया हुआ था। एक तरीके से ये कहते हैं कि मैं एक कुश्ती प्रेमी हूँ, लंबे समय से देश में कुश्ती के जो भी बड़े-बड़े फैसले होते हैं या मामले होते हैं उनके अंदर अंतिम निर्णय जो है इनका रहता है। अब चर्चा कर लेते हैं प्रदर्शनकारी अब क्या चाहते हैं। देखिए, पहलवानों की मांग है कि Brij Bhushan के खिलाफ जो है वो FIR जो है वो दर्ज की जाए और यौन अपराधों से यौन अपराधों से जो बच्चों के संरक्षण अधिनियम के तहत यानी कि जो पॉक्सो एक्ट है उसके तहत जो यहाँ पर कार्रवाई की जाए। उन्होंने यह भी मांग रखी कि जो उन्हें WFI के अध्यक्ष से हटा दिया जाए और महासंघ को भंग कर दिया जाए। उनका कहना है कि जब तक उनकी मांगे नहीं मानी जाती हैं वो धरना प्रदर्शन करते रहेंगे।
अब बात कर लेते हैं, यदि आरोप एक दशक पुराने हैं, यानी कि आप बोल रहे हो 2012 से लेकर 2022 तक की बात है, ये जो 10 साल हो गए, अब ये सामने क्यों आ रहे हैं? देखिए, जनवरी में विरोध प्रदर्शन जब हुआ था तो उन्होंने एक जो एक समूह था उनमें से एक सदस्य ने बताया था कि जब विनेश जो है लखनऊ के राष्ट्रीय शिविर में असुरक्षित वातावरण के बारे में कई युवा महिलाओं पहलवानों के फोन आए थे। अब जनवरी की बात होगी ये, ये मतलब लखनऊ से फोन आए थे Vinesh Phogat को। सदस्य ने कहा था कि उन कॉल्स के बाद विनेश, साक्षी और बजरंग फैसला जो एक तरीके से बजरंग ने फैसला किया कि Brij Bhushan और वर्षों से जो यौन उत्पीड़न में शामिल कोचों के बाहर लाया जाए। अब बात आती है कि काफ़ी कहेंगे कि दस साल हो गए, दस साल में क्या आवाज़ नहीं उठी क्या? इस चीज़ को लेकर आप देखेंगे ना कि उस वक्त हालात क्या होते हैं, कैसे चीज़ें चल रही होती हैं, तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अब बो, एकदम बोल देना कि यार आवाज़ तब क्यों नहीं उठाई, इतना साहस आप एकदम से किसी में एक एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि भाई क्यों तब चुप रहे तुम, तुम्हारी गलती, ऐसा नहीं हो सकता। अब जब उन्होंने एक तरीके से दबते आए दबते आए, अब एक आ गया पीक टाइम आ गया कि भाई यार अब तो और नहीं होगा, अब तो हमारा बहुत ज़्यादा हरासमेंट हो चुका है, तो ये सब चीज़ें जो है वो तब निकल कर आ रही हैं। सोमवार को यानी कि 24 अप्रैल की बात है, Vinesh Phogat ने दोहराया कि युवा पहलवानों को बचाने और Brij Bhushan को हटाने, उनको गिरफ्तार करने की मांग जो वो कर रहे हैं। WFI के चुनाव जो है वो होने वाले हैं। हालांकि Brij Bhushan जो है वो एक मैक्सिमम टर्म तक रह चुके हैं, यानी 3 कार्यकाल उनके पूरे हो चुके हैं। अब जहां पर है कि उनके बेटे करण भूषण सिंह को पदभार संभालने में सबसे आगे माना जा रहा है कि अब कौन आएगा, उनका बेटा आएगा। एक तरीके से यहाँ पर समझिए वो चल रहा है भाई भतीजा बात, यानी कि भैया नेपोटिज्म आप कह सकते हैं कि पहले पिता अब बेटा, ऐसी चीजें चलती रहेंगी। क्लियर। अब चर्चा कर लेते हैं कि WFI क्या है और सरकार ने क्या कहा। देखिए, Brij Bhushan ने जो भी sexual harassment का जो आरोप लगाया, ऑब्वियसली कौन कहेगा कि भाई मैंने किया है, वो तो खारिज ही करेंगे, कोई कौन क्यों ऐसे मान लेगा। और WFI के ऊपर जो भी कामकाज में जो फाइनेंशियल करप्शन की या मानहानि के जो आरोप लगाए गए ना, वो कौन सी मान लेगी, वो भी बोलेगी नहीं भैया हमने नहीं किया, उन्होंने इस चीज़ का खंडन कर दिया। ये तो सब सी बात है। जनवरी में सरकार ने बॉक्सिंग दिग्गज MC Mary com की अध्यक्षता में 6 सदस्यीय निगरानी समिति बनाकर पहलवानों का अपना विरोध वापस लेने के लिए राजी किया था। समिति के पास अपने निष्कर्ष प्रस्तुत करने के लिए 4 सप्ताह का समय दिया गया था, लेकिन उसने अपनी रिपोर्ट अप्रैल में ही पहले सप्ताह में दे दी। रिपोर्ट में अभी भी जांच चल रही है, उन्हें सार्वजनिक ऑब्वियसली नहीं किया गया। हालांकि खेल मंत्रालय ने सोमवार को प्रारंभिक जांच के बाद प्रमुख निष्कर्षों को साझा किया, जिसमें मुख्य रूप से जब WFI के जो व्यापक प्रक्रियात्मक खामियों को चिन्हित किया कि भैया क्या क्या इसके अंदर कमियां, ऑब्वियसली इसके अंदर एक जो चीज निकल कर आई है कि भैया इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी जो है वो कम है, है नहीं ट्रांसपेरेंसी जो आपने रिपोर्ट बनाई है।
अब जो ताज़ा विरोध चल रहे हैं, ऑब्वियसली इलेक्शन होने वाले हैं, इसके चलते सरकार ने क्या किया है, WFI के जो इलेक्शन है 7 मई को जो होने वाले थे उनको नल एंड वॉइड यानी कि शून्य जो एक बार घोषित कर दिया है। देखते हैं कि आने वाले टाइम में क्या होगा। 28 अप्रैल को जो है यहाँ पर Supreme Court के अंदर इसकी याचिका भी जो सुनवाई होने वाली है। तो उम्मीद है आज की डेट में आपको पता चला होगा कि जो भी जंतर मंतर पर यह विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं महिलाओं के द्वारा, महिला पहलवानों के द्वारा जो जो चल रही हैं, वो आपको पता चल गया होगा। यहाँ पर काफ़ी सारी जो अपडेट थी, खाप का एक जो है यहाँ पर सपोर्ट मिला है, सत्यपाल मलिक जो है यहाँ पर आ गए हैं और भी बहुत सारे जो पहलवान हैं वो इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं। डेफिनेटली इन सब चीज़ों का सुझाव सॉल्यूशन जो है वो हो जाना चाहिए। बहुत उम्मीदों के साथ एक महिला जो है वो बाहर निकलती है। एक तो आप देखेंगे ना, एक समाज के अंदर एक तो वहाँ पर खेलने के लिए पाबंदी एक महिला के ऊपर, फिर वो खेलने के लिए बाहर जाती है तब उसके ऊपर ऐसा sexual harassment हो रहा है, तो इन सब चीज़ों का निवारण होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का टॉपिक आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने डाउट वहाँ पर लिख सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को भी, चैनल को भी शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.